नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DriveSpark Hindi के एक नए वीडियो में। टोल प्लाजा पर टोल वसूली को आसान और सुविधाजनक बनाने के लिए सरकार ने फास्टैग को आवश्यक कर दिया है। अब सरकार ने एक नया नियम प्रस्तावित किया है, जिसके तहत केंद्र सरकार डिजिटल और आईटी आधारित पेमेंट को और भी ज्यादा बढ़ावा देना चाहती है। इस प्रस्तावित नियम के तहत केंद्र सरकार 1 दिसंबर 2017 से पहले के वाहनों के लिए फास्टैग को अनिवार्य करना चाहती है। इस बात की जानकारी सड़क परिवहन मंत्रालय द्वारा आज दी गई है। मंत्रालय का कहना है कि इस संबंध में एक अधिसूचना जारी की गई है। इसके साथ ही नियमों में संशोधन के बाद फास्टैग 1 जनवरी 2021 से पुराने वाहनों के लिए अनिवार्य कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि हितधारकों से टिप्पणी और सुझाव के लिए सरकार द्वारा एक मसौदा अधिसूचना जारी की गई है। इसमें इस बात पर प्रस्ताव मांगे गए हैं कि 1 दिसंबर 2017 से पहले बेचे गए वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य करना सही है या नहीं। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि सीएमवीआर यानी कि केंद्रीय मोटर वाहन नियम एक्ट 1989 में संशोधित प्रावधान को लागू किया जाना प्रस्तावित है। मंत्रालय का कहना है कि बीमा के प्रमाण पत्र में संशोधन के माध्यम से एक नया थर्ड पार्टी इंश्योरेंस प्राप्त करते समय एक वैलिड फास्टैग को अनिवार्य बनाने का प्रस्ताव दिया गया है। इस इंश्योरेंस में फास्टैग आईडी का विवरण कैप्चर किया जाएगा। मंत्रालय ने इस नियम को 1 अप्रैल 2021 से लागू करने का प्रस्ताव दिया है। सीएमवीआर 1989 के अनुसार फास्टैग को चार पहिया वाहनों के पंजीकरण के लिए 2017 से अनिवार्य कर दिया गया था और वाहन निर्माता या उनके डीलरों द्वारा आपूर्ति की जानी थी। मंत्रालय ने अपने बयान में कहा है कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए फास्टैग की फिट होने के बाद ही फिटनेस प्रमाण पत्र का नवीनीकरण किया जाना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही राष्ट्रीय परमिट के वाहनों के लिए 1 अक्टूबर 2019 से फास्टैग का फिट होना अनिवार्य किया गया है। तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ऑटो जगत से जुड़ी और भी ताजा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बने रहें DriveSpark Hindi के साथ।